परम प्रेमय श्री श्री ठाकुर मोर जगत जननी श्री श्री लक्ष्मी माँ, परम पूज्यपाद श्री श्री बड़दा, परम पूज्यपाद श्री श्री दादा, आजिर भरोसा आचार्य देव, ठाकुर परिवार का सभी समस्त का चरण में मेरा अनंत कटि प्रणाम। आज आप लोगों के सामने बहुत गुरुत्वपूर्ण बात करना चाहता हूँ। कोई यदि आपको गाली देता है, कोई यदि आपको आपके खिलाफ कुछ कहता है, तो आप उसको प्रत्युत्तर क्या देंगे? इसके एक सुंदर उदाहरण आपके सामने मैं रखना चाहता हूँ। एक बार संत एकनाथ गोदावरी में स्नान कर रहे थे कि उन्हें सामने पानी में एक बिच्छू बहता दिखाई दिया। उन्होंने आगे बढ़कर उसे पकड़ लिया, किंतु जैसा कि बिच्छुओं का स्वभाव है, बिच्छू ने उनकी हथेली पर डंक मारा। जब डंक मारा, उसने परांत भी तत्परांत भी उन्हें वो बाहर लेकर उसको छोड़ दिया। एकनाथ जी ने उस ओर ध्यान ना देकर बिच्छुओं को किनारे पर रख दिया और पुनः स्नान करने लगे। अकस्मात लहर का झोंका आया और उसने किनारे के बिच्छू को अपने चपेट में ले लिया। एकनाथ जी ने फिर उसकी रक्षा की और उसे किनारे पर रख दिया। बिच्छू ने इस बार भी डंक मारा। समीप ही एक व्यक्ति नहा रहे था। उसने ये सब देखा तो एकनाथ जी से पूछा, ये बिच्छू आपको बार बार डंक मार रहा है और आप बार बार उसकी रक्षा कर रहे हैं, क्या ऐसे दुखदाई जीव पर दया दिखाना उचित है? क्या ऐसे जो डंक मारता है इस जीव को आप जो दया कर रहे हैं, ये करना ठीक है? हम अपने स्वभाव से विपरीत नहीं हो सकते, ये भी पढ़े। एकनाथ स्वामी ने जवाब दिया, इसमें अनुचित क्या है? मैं अपने स्वभाव का धर्म उसके साथ बरत रहा हूँ और वो अपने स्वभाव का धर्म पालन कर रहा है, फिर हमें अपने स्वभाव धर्म से क्यों विमुख होना चाहिए? इसका सार बात क्या है आपको पता है? सामने वाले बुरा व्यवहार करे भी तो अपना अच्छा व्यवहार कभी नहीं छोड़ना चाहिए। आपको कोई यदि गाली देता है, मारता है, पीटता है, आपके पीछे खराब आचरण करता है, आप मगर खराब मत होइए। आपका जो व्यवहार है उसको अच्छा रहना चाहिए। आप अच्छा रहने से आपका पारिवारिक जीवन, सामाजिक जीवन, राष्ट्र जीवन उन्नति होगा और आप उन्नति की मुखर चले जाएंगे। हमें हमेशा अच्छा बर्ताव करना चाहिए, ये आप सब समझना चाहिए। कोई क्या करता है, कौन खराब आचरण करता है, खराब काम करता है, उसमें ध्यान मत दीजिए। उनका स्वभाव जो है वो करता है, आपका स्वभाव कभी भी खराब होने मत दीजिएगा। इसी में श्री श्री ठाकुर अनुकूल चंद्र जी ने कितना सुंदर बात बोले। एक भक्त ने भी पूछा था कि ठाकुर आप दोषी को क्यों आश्रय देते हैं, जो खराब आदमी है उसको क्यों आश्रय देते हैं? ये बात श्री श्री ठाकुर को बहुत आदमी पूछे, बहुत बार भी पूछे, पूछ चुके हैं ऑलरेडी। श्री श्री ठाकुर जी ने बोले, चोर के पास क्या डाब का पानी तीता हो जाता है और साधु या चोर के पास उसका स्वाद एक जैसा ही रहता है। उसका साधु के अलग टेस्ट और जो बदमाश या चोर का अलग टेस्ट, ऐसा कभी नहीं होता है। और रोगी के लिए अस्पताल का प्रयोजन है, जो रोगी है उसको अस्पताल का प्रयोजन है। इसी के अलावा चारित्रिक दोष का अर्थ ही तो मानसिक अस्वस्थता है। मुझे यदि सर्दी होती है तो क्या आप मुझे सजा दीजिएगा या दवाई ला कर दीजिएगा, ये आप सोच लीजिए। मैं समझता हूँ इसके लिए मैं ही उत्तरदायी हूँ। एक मैं ही तो बहुत रूप में हूँ, किसको छोड़ूंगा, किसके त्याग करूँगा। धोखेबाज से शहर भरा पड़ा हुआ है। विश्वनाथ से यदि प्रेम करता हूँ तो विश्व के कीड़े मकोड़े तक को प्रेम करना होगा, प्रत्येक को सहना करना होगा, बहना करना होगा, पालन करना होगा, पोषण करना होगा, तब जाकर हम ठीक से बचेंगे, बढ़ेंगे और सबको बचाएंगे। तो ये जो आलोचना आपको कैसे लगा मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। मैं नई नई बात आप लोगों के लिए लाना चाहता हूँ। वंदे पुरुषोत्तम, जय गुरु।